नमस्कार दोस्तों मैं आपका अपना डॉक्टर सुर्यस परिहार आज हम दी बिग डड़ डैडी शो के अंदर फिर से आप सभी से रूबरू हो रहे हैं जिसमें पिता-पुत्तर के जो यादों भरे किस्से है यह आप सभी के साथ में शेयर करेंगे मैं आप सभी को बताना च और मुझे कभी कभी लगता है 90% विचार भी के मेरे बारे में होते हैं यह कैसे आगे बढ़े कैसे इसकी पढ़ाई हो किस प्रकार से इन्होंने मेरे पूरे जीवन के अंदर बहुत सारे फोर्मूले अपनाए बहुत सारे चीज़ें कि आपको मैं बताना चाहूं कि 2005 से मैं बाहर जैसे कि मुझे इन्होंने भेज़ दिया गाहूं से और मैं वापस आया था लगबग 2019 में जब मैं सूरत गड़ाय तो यह लगबग 14 साल हो जाते हैं तो 14 साल भारतिय संस्कृति में एक अलग भी बात है और वो 14 साल जो थे वो थे वनवास के लेकिन मैं वनवास नही बहुत सारी चीजें अपलाई की हर रोज हमारी श्याम को बात होती यसे बहुत कम स्टूडेंट होते हैं जिनके हर रोज श्याम को अपने घर के जो लोग हैं घर के जो सदेश्य उनके साथ में उनकी बात होती हो लेकिन उससे पहले भी एक ऐसा फॉर्मूला इस्तेमाल करत तो मैं जानना चाहूंगा कि आपने ये क्यों किया ये किस प्रकार से था और इसके पीछे की आपकी क्या सोच तो इन्हीं के जो जो सब्द हैं उनसे हम ये पूरी जो किस्सा है वो सुनते हैं धन्यवाद आप सबीगा थोड़ा ज्यादा लंब है मैं थोड़ा शोट में बताना चाहूंगा कि मैं मैं अच्छा सब्सक्राइब करनी चाहिए उसके बाद मेरे पड़ोसी थे उन्होंने का नहीं आप पॉल्टेगनिक करें तो मैंने पॉल्टेगनिक इंजिनिरिंग में एड्मिशन ल मेरे उस्टल के पास एक उस्टल था मेडिकल तो मेरे दिमाग में थोड़ी बातें आई भी क्या अपने भी कोई डॉक्टर बन सकता है इसे विचार मेरे दिमाग में 1887 तक आते हैं फिर मेरा चोटा भाई था रजीराम मैंने उसको बायो दिलवाई डॉक्टर बनाने की कोशिस की इसने भी परियास किया लेकिन सफल नहीं हो सका तेकिन फिर भी उसने बीस से एमस्टी बीएड चंडीगर से की वो में सेलेक्ट नहीं हो पाया उसके बाद 1990 में सुरेश का जनम हुआ फिर मैंने इस पर ध्यान देना शुरू किया तो मैंने सोचा भी इसको मैं घर पर पढ़ाऊं मैं मैथमेटिश ता था ही साइंस भी था इंगलिस भी मैं स्कूल में पढ़ाया करता था तो मैंने तिनों मैंने की तो मेरा देख आता छीन पांत मी पास की तो मैं पांत मी पास करते किताब में ङर्ड मिनेवाड़े चूतियों में समर्वेकेशन के अंदर नियाल नय बेढ़ कर के घरपर फूरी किताबह दो पढ़ा दिया नहीं तो फायदा नहीं इसको पूरा पर लिए उसका फै गजस्वी तक मेरा यह रूटीन संतारा इसका फाइदा यह राख कि प्रत्म स्क्राइब किया फिर मैंने इसको ली यूव स्कूल में बेजा बायो लेगी लेगी यह कि मैठ में जदा उशार ता सो में से सो तो जैसे इसने 10 प्लस किया एक बार इसका दिमाग इल गया कि मुझे तो मैठ लेनी ती लेकिन देखो मेरा सपना था डोक्टर बनाने का फिर भी मैंने इसको का भी चलो मेरा सपना डोक्टर बनाने का है जिए आपको बायो अच्छी नहीं लगती था मैठ ली ली फिर वहां राजाराम जी प्रिस्टर साथ थे उन्होंने इसकी प्रड़ी कांसलिंग की दस पंदरा दिने इसको समझाया फिर इसने दोबारा फिर पड़ाई सुरू की लेकिन रजल्ट अच्छारा कि इसका कलास में पर्खम से रहनी थी इसकी और पूरे बीएवी स्कूल में इसका द तो मैंने कोटा इसको एलन में बेजा उसके लिए मैंने थोड़ी प्रीक लानिंग बनाई मेरा वेतन पांजार रुपए था लेकिन मैं पांजार रुपए की आरडी करवाया करता था इसके लिए कुई कम से कम दो डाइलाक रुपए इसके लिए त्यार की और बाकी जो घर करता था वो हम एक तो बैस पालते थे इसका दूर से कुछ मैं हड़कियों को जाने की घर पर कुशन पढ़ाया करता था दो सो तीन सो पांसो रूपए वो मुझे लिया करते थे पर इस हिसाफ से मेरा खर्टा चलता और मैं उस आड़ी के साथा से दो डाहिलाक रूपए इसके कम तयो ऌन दो साथ के अंदर सीटें कम Royal India वी एक तॉर अपने राजस्तान की हुआ ओल इंडिया में इसकी 97 रेंक हुई आई तो इस तरह से जो मेरा एक बहुत 1983 का जो सपना था वो साकार हुआ और मैं देखो मेरा तो प्रियास ही रहता है मावाब भर प्रियास करता है कोशी तो सुरेश नहीं की कि यह नहीं पढ़ता यह कोई और कुछ गल्द काम करता संगती गल्द हो जाती तो यहां तक सब्लता प्राप्ट करनी मुश्किल ज्यादा मैं इसके बारे में लंबा चुड़ा नहीं होता हूंगा और भी क्या क्या हुए लेकिन Qई भी काम करते हैं तो स्टर्गल करना ही प기자 हर माहाबाश परता है असा नंहीं है कि मैं नहीं किया है सबी करते हैं अलग मैं कोई अलग नहीं हूं ज्यदा नहीं इसके वारे में बात करता हूँ हुए मैं तुड़ा आपको वीडियो ज्यादा लंबी हो जायगी सब्सक्राइब करना कि बहुत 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 दन्यवाद यहां तक देखने के लिए लेकिन यह जो कहानी थी जो किस्सा था यह बहुत ही एक यह मान के चलो कि भी इस परकार के चीज था कि पूरी प्लानिंग के साथ में जैसे मैंने बताया कि मेरा जो माइंड है लोजिकल मुझे लगता है इतना अच्छा कर दिया जिसकी मुझे से प्लानिंग बहुत ही अच्छी हुई जद पीस वीडियो देखने के बाद मेरे बहुत सारे जो साथी हैं वह यह भी कहेंगे कि यह तो चीटिंग हो गई हम तो जो है डेड़ महीने में पढ़ते नहीं थे और इसक मैं मतलब करीबन उस टेम होगा 2004 की बात है और जब मैं यहां पर दस्वी क्लास में था तो पूरे गाओं के जो बच्चे थे उनको मैं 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 पढ़ाया करता था तो पूरे गाओं के बच्चों को मैं पढ़ाना तो इससे क्या मेरा जो सेल्फ कॉंपिडेंस है वह भी क्या तूरे मढ़िय का सवाल ना चाहिए उनकी संब्भव हुई यह चे प्लादिंग वाज़े से संब्भवई इसके अलावा कोई भी सवाल है उसको स्वार्फ करना मेरे लिए खेल की पराबर था जैसे मesलों गेम होता है कि भी मैं इस गेम को जब तक जीत नहीं लूगा सब क्योंगत मैं इसको छोड़ू आने वैसे मेरा यह उता सवाल उसको पूरा नहीं कर लेता तब तक ना कुछ x ladies फ्योंगा पानी पी फियогा तो एसा जो एक जो माइंड जो है वो डवलप करने में इनकी जो प्लानिंग है इसका बहुत एक एहम योगदान रहा है आप सभी नहीं ये पूरा किस्सा सुना ये पूरा एपिसोड सुना बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं आगे एक एसी एपिसोड में तो अब तक के लि